हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपको बताएंगे कि blouse ka measurement किस तरह से Lena chahiye. तो फ्रेंड्स, blouse बनाने के लिए सबसे पहले हम blouse ka measurement लेते हैं और उसके अकॉर्डिंग बाद में हम कटिंग करते हैं blouse की। तो परफेक्ट blouse बनाने के लिए हमें perfect measurement plus perfect cutting आना चाहिए। तो उसके लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, देखिए जिस भी साइज़ से आपको blouse बनाना है वो blouse हम ले लेंगे और उसके बाद में सबसे पहले हम blouse का लेंथ निकालेंगे। तो लेंथ हमेशा हम बैक पार्ट से निकालते हैं, तो उसके लिए हम इस तरह से बैक पार्ट से blouse को रख लेंगे और उसके बाद में हम इंची टेप की हेल्प से, ये देखिए आप यहाँ से देख सकते हैं ये हमारा राइट पार्ट है और ये हमारा उल्टा है, इस साइड से नहीं लेना है। तो इस साइड से हम इंची टेप को पकड़ेंगे और उसके बाद में देखिए फ्रेंड्स, हम यहाँ शोल्डर से रखेंगे इंची टेप को। ये जो शोल्डर का जॉइंट है यहाँ से हमें इंची टेप रखना है और कमर तक यहाँ हमको ले जाना है, जितना भी हमारा कमर है। तो यहाँ आप देख सकते हैं ये लगभग है साढ़े तेरह इंची। आपका जितना भी है आपके blouse में आ रहा है आप उतना लिख लेंगे। तो मैं यहाँ पर blouse का लेंथ ले लेती हूँ, लिख लेती हूँ। तो ये हो रहा है हमारा साढ़े तेरह इंच। और जब हम कटिंग करेंगे तो कटिंग करते समय हमें एक इंच बढ़ा करके लेना है। तो फ्रेंड्स, अभी हमने लेंथ निकाल लिया है और उसके बाद में हम यहाँ पर देखिए blouse का चेस्ट निकालेंगे। तो blouse का चेस्ट हम सामने वाले पार्ट से रखेंगे। तो blouse को हमको बटन बंद करके रख लेना है और उसके बाद में देखिए इस साइड से हम इंची टेप को रखेंगे। यहाँ तक आप देख सकते हैं कितना आ रहा है, जितना भी आ रहा है आपको यहाँ पर आप देख सकते हैं। यहाँ पर देखिए अट्ठारह इंच आ रहा है, तो अट्ठारह इंच हम लिख लेंगे। तो अट्ठारह इंच हम देखिए आ रहा है, तो अट्ठारह को हमको इस तरह से इंची टेप को हम डबल करके रख लेते हैं। तो ये देखिए आ रहा है ये छत्तीस इंच। तो ये हमारा छत्तीस इंच का, छत्तीस साइज़ का blouse है। ये हमारा टोटल इसका चेस्ट आ गया है पूरा छत्तीस इंच। लेकिन जब हम कटिंग करेंगे तो कटिंग करते समय हमें इसका वन फोर्थ लेना है। तो वन फोर्थ हम लेंगे साढ़े नौ इंच। कटिंग करते समय हमें साढ़े नौ इंच लेना है चेस्ट को और प्लस मार्जिन ले लेंगे हम दो इंच तक। तो इस तरह से हम चेस्ट निकालते हैं और इसी तरीके से हम कमर का measurement लेंगे। तो कमर का measurement लेने के लिए फ्रेंड्स इस तरह से हम यहाँ पर कमर में इंची टेप रखेंगे। इस कॉर्नर से हमें देखना है। तो ये देखिए यहाँ से आ रहा है, ये सोलह इंच तक आ रहा है। तो सोलह का डबल हम कर लेंगे तो बत्तीस इंच हो जाएगा। तो ये बत्तीस साइज़ का ये हमारा कमर हो गया। तो हमने बत्तीस इंच लिख लेना है। और उसके बाद में जब देखिए कटिंग करते समय हमें थोड़ा सा चेंजेस करना होता है, क्योंकि कपड़ा हम फोल्ड करके रखते हैं, तो बत्तीस का चौथाई हमने एट इंच लेना है। तो इस तरह से हम कमर का measurement लेते हैं। और उसके बाद में तो देखिए फ्रेंड्स, अब यहाँ पर हम इस देखिए शोल्डर का measurement लेते हैं। तो शोल्डर का measurement लेने के लिए ये देखिए इस कंधी से हमको यह वाली इस इस साइड में कंधी में रखना है इंची टेप को। तो यहाँ से देख सकते हैं आप कि ग्यारह इंच आ रहा है। तो ग्यारह इंच शोल्डर है तो ग्यारह का हमको आधा ले लेना है। ग्यारह का हाफ हम कर लेंगे तो साढ़े पाँच हम लिख लेंगे, साढ़े पाँच इंच हमारा शोल्डर हो जाएगा। उसके बाद में देखिए मोड़ा हमको लेना है। मोड़ा हम लेंगे तो सीधे ऊपर शोल्डर से लेना है इंची टेप को। और उसके बाद में यहाँ से आप देख सकते हैं इसकी सिलाई से ये हमारा सिक्स इंच आ रहा है। तो ये हमारा मोड़ा हो गया। इस तरह से जितना भी आपका आ रहा, आपके blouse का आ रहा है, उस तरह से आप इसको लिख सकते हैं। तो ये हो जाएगा सिक्स इंच मोड़ा। बाकी मैं आपको दूसरा तरीका भी बताऊंगी कि किस तरह से शोल्डर हमको निकालना चाहिए, मतलब जितना चेस्ट है उसके हिसाब से हमको शोल्डर निकालना चाहिए। ये दूसरा तरीका है। और आप blouse से ले रहे हैं तो blouse से आप इस तरह से रख के इंची टेप देख सकते हैं। और उसके बाद में फ्रेंड्स हम blouse का गला निकालेंगे। तो गला हम देखिए यहाँ से लेंगे, जितना भी आपका गला है यहाँ से आप इंची टेप को रखना है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे इसका गला जो है इसके साढ़े पाँच की सिद्धांत से आ रहा है। तो साढ़े पाँच इंच गला हो गया। लेकिन जब हम सा, साढ़े पाँच इंच हम लिख लेंगे measurement, लेकिन जब हम इसका कटिंग करेंगे तो आधा इंच हमको बढ़ा के लिखना है, बढ़ा के लेना है, क्योंकि आधा इंच जो है हमारा वो शोल्डर में सिलाई में चला जाता है, इसलिए हमें आधा इंच प्लस करके ले लेना है। तो ये हमारा आगे का गला हो गया। और उसके बाद में फ्रेंड्स पीछे वाला गला हम देख लेते हैं कि कितना है। पीछे वाला भी गला हम इस तरह से रखेंगे इंची टेप को, यहाँ से शोल्डर से हमको रखना है। और उसके बाद में ये देखिए ये पूरा साढ़े दस इंच के सिद्धांत से आ रहा है, तो साढ़े दस इंच इसका गला हो गया। फ्रेंड्स वही मेथड हमें करना है जिसे मैंने फ्रंट में किया था। तो साढ़े दस है, तो जब हम कटिंग करेंगे तो उसमें हमको आधा इंच बढ़ा करके ले लेना है। तो हम जब कटिंग करेंगे तो ग्यारह इंच लेंगे गला। तो जब हमारा blouse बनेगा स्टिच होकर तैयार होगा तो वो साढ़े दस इंच हो जाएगा। और रही बात अब इंची टेप मतलब कि स्लीव्स की, तो स्लीव्स यहाँ से हम देख सकते कितना है। यहाँ पे देखिए साढ़े तीन इंच आ रहा है। आपके blouse का स्लीव्स जितना भी आ रहा है आप उस तरह से लिख लेंगे। तो यहाँ पे मेरा साढ़े तीन इंच आ रहा है, लेकिन जब हम कटिंग करेंगे तो एक इंच बढ़ा के लेंगे, क्योंकि आधा इंच इस साइड में जाएगा और आधा इंच हमारा शोल्डर में सिलाई में जाएगा। तो एक इंच हमको बढ़ा के लेना है। अगर तुरपाई वाला बना रहे हैं तो आप डेढ़ इंच ज़्यादा एक्स्ट्रा लेंगे। तो यहाँ पर मैं मशीन से सिलाई करूँगी इसमें अंडरग्राउंड, तो मैं एक इंच ही प्लस लूँगी सिर्फ। उसके बाद में ये देखिए आस्तीन की चौड़ाई हम लेंगे इस तरह से।
तो इस साइड से आस्तीन को हमको रखना है इंची टेप को। तो ये देखिए यहाँ से यहाँ तक छः या सवा छः तक आ रहा है, आपका जितना भी आ रहा है तो आप उस तरह से रख लेंगे। जब हम कटिंग करेंगे तो चौड़ाई में हमको दो इंच प्लस करके लेना है। फ्रेंड्स, स्लीव्स का कटिंग अगर आपको नहीं आता है तो आप हमारे चैनल पर विज़िट कर सकते हैं। मैंने अपने चैनल पर बहुत सी वीडियो डाले हैं blouse cutting के। तो फ्रेंड्स ये देखिए हमने सारा blouse का measurement लिख लिया है यहाँ पर। इसी तरह से आप blouse का measurement लेंगे, किसी भी साइज़ का आपका blouse है, किसी भी design का blouse है, आपको measurement इसी तरीके से लेना है। और अगर आप इस तरह से measurement लेंगे तो फिर आप इसी measurement से, जैसे मैंने आपको कटिंग बताया कि एक इंच बढ़ाना है, कहाँ पे एक इंच बढ़ाना है, कहाँ पे आधा इंच बढ़ाना है, उस तरह तरह से मार्जिन लेकर आप कटिंग करेंगे तो आपका blouse जो है बनने के बाद में बहुत ही परफेक्ट तरीके से बन के तैयार होगा। तो फ्रेंड्स, अगर आप blouse ki cutting का वीडियो भी आप देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर देख सकते हैं। Thanks for watching.